हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel PCS maker पे। मैं Manish Arya, जो आज का जो टॉपिक लेके आया हूँ वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जो बौद्ध धर्म एवं जैन धर्म से रिलेटेड टॉपिक है। जो भी प्री, जो भी जितने क्वेश्चन जो पूछे हुए हैं टॉप फोर्टी क्वेश्चन, वो मैं सब लेके आया हूँ जो बार बार एग्जाम में पूछे हुए हैं। ठीक है दोस्तों, तो प्लीज़ अगर आप अपने YouTube channel PCS maker पे अगर आप नए होंगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, क्योंकि जितने भी लेटेस्ट वीडियो रहे वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। ठीक है, तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। गौतम बुद्ध का जन्म स्थान था, गौतम बुद्ध का जन्म स्थान था option A Kushinagar, B Sarnath, C Bodh Gaya, D Lumbini. तो इसका जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि लुम्बिनी। गौ, गौतम बुद्ध का जो जन्म स्थान था वो कहाँ था? तो लुम्बिनी था। अगर क्वेश्चन ऐसे आ जाए एग्जाम में कि गौतम बुद्ध का जन्म का ए, कब हुआ था, तो याद रखिएगा कि पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में। और कहाँ पे हुआ था? तो यही हुआ था लुम्बिनी नामक स्थान पर हुआ था। ठीक है, अगर क्वेश्चन ऐसे आ जाए कि गौतम बुद्ध के बचपन का क्या नाम था, तो गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? तो सिद्धार्थ था। ठीक है दोस्तों, और इन्होंने गौतम बुद्ध ने ही क्या किए थे कि बौद्ध धर्म की स्थापना किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट सेकेंड नंबर क्वेश्चन है हमारा कि गौतम बुद्ध का जन्म स्थान किसके द्वारा अंकित किया जाता है? ऑप्शन ए अशोक मौर्य का रुमिनदेही स्तंभ, बी मूर्ति, सी पीपल वृक्ष, डी बौद्धिक बौद्ध मठ। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए यानी कि अशोक मौर्य का रुमिनदेही स्तंभ। ठीक है, तो अशोक के रुमिनदेही जो है वो लघु स्तंभ लेख से पता चलता है कि वह अपने राजा राजाभिषेक के क्या थे, तो बीसवें तो बीसवें वर्ष लुम, लुम्बिनी लुम्बिनी ग्राम में गया। ठीक है, अगर हम बात करते हैं तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए यानी कि अशोक मौर्य का रुम्मिनदेई स्तंभ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं third number. Third number question है हमारा कि बौद्ध किस वंश से संबंधित है? ऑप्शन ए ज्ञात्रिक, बी मौर्य, सी शाक्य, डी कुरु। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी यानी कि शाक्य। बुद्ध जो है वह किस वंश से संबंधित है? तो शाक्य वंश से संबंधित है। और अगर बात करें इनके बारे में तो बौद्ध धर्म के प्रवर्तक कौन थे? तो महात्मा बुद्ध जो थे वह शाक्य वंश से संबंधित थे। तो बौद्ध धर्म के प्रवर्तक कौन थे? तो बौद्ध धर्म के प्रवर्तक महात्मा बुद्ध जी थे। ठीक है, कभी एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे आता है तो ध्यान रखिएगा। और इनका जो जन्म तो मैंने बता ही दिया कि लुम्बिनी में हुआ था और ये शाक्य मुखिया सुशोधन से के यहाँ हुआ था इनका जन्म। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फोर्थ नंबर कि प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ आयोजित आयोजित की गई? Option A Vaishali, B Kashmir, C Rajgir, D Pataliputra. तो बौद्ध प्रथम बौद्ध परिषद जो आयोजित हुआ था वो कहाँ पे हुआ था? तो राजगिरी में हुआ था प्रथम बौद्ध परिषद। ठीक है दोस्तों, अगर हम बात करते हैं कि क्वेश्चन कभी ऐसे एग्जाम में आ जाता है कि जो प्रथम बौद्ध परिषद जो राजगिरी में जो आयोजित हुआ वह किस सम्राट के किस सम्राट के में आयोजन हुआ था, तो याद रखिएगा मगध सम्राट जो थे अजातशत्रु के समय में राजगिरी में हुआ था। कहाँ पे, किसके? तो अजातशत्रु, याद रखिएगा अजातशत्रु के समय में मगध सम्राट अजातशत्रु। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फाइव नंबर कि पांचवी बौद्ध परिषद का आयोजन किसने किया था? Option A Ashoka, option B Kanishka, option C Harsha, option D Bindusara. देखिएगा इसका आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि हर्ष। पांचवी जो बौद्ध परिषद का जो आयोजन हुआ था वो किसने किया था? तो हर्ष ने किया था। ठीक है, अगर हम बात करते हैं कि हर्ष के समय में जो थे कन्नौज में किया गया था, और ये जो बौद्ध परिषद जो आयोजित किया गया था वो कब किया गया था? तो हर्ष के समय कन्नौज में किया गया था। ठीक है दोस्तों, अगर बात करते हैं कि अगर तीसरी, तो अशोक के समय में तीसरी बौद्ध परिषद हुआ था और कनिष्क के समय चौथी बौद्ध परिषद हुआ था, आयोजन किया गया था। ठीक है, पांचवी में देख ही लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं सिक्स नंबर। सिक्स नंबर है क्या कि बुद्ध का अर्थ है। ऑप्शन ए ज्ञान की प्राप्ति, ऑप्शन बी धर्म प्रचारक, ऑप्शन सी प्रतिभाशाली, ऑप्शन डी शक्तिशाली। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए यानी कि ज्ञान की प्राप्ति। बुद्ध का जो अर्थ है वो क्या है? तो ज्ञान की प्राप्ति है। अगर हम बात अगर बात करते हैं कि जो बुद्ध को जो ज्ञान प्राप्त हुआ था वो 35 वर्ष के उम्र में ज्ञान प्राप्त हुआ था और एक पीपल के वृक्ष के नीचे, एक पीपल के वृक्ष के नीचे इन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ था। कभी एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आ जाता है कि बौद्ध धर्म का जो ज्ञान प्राप्त हुआ था वो किस पेड़ के नीचे? तो पीपल के पेड़ के नीचे प्राप्त हुआ था। और जब उस टाइम जब उनको ज्ञान प्राप्त हुआ था तो वो सिद्धार्थ के, सिद्धार्थ को ज्ञान मतलब सिद्धार्थ के नाम से जाना जाते, जाने जाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सेवन नंबर कि निम्न में से बौद्ध साहित्य की पहचान कीजिए। Option A Tripitaka, B Upanishad, C Anga, D Aranyaka. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए यानी कि त्रिपिटक। मीन्स क्या, जो बौद्ध धर्म के साहित्य की जो पहचान है वो त्रिपिटक क्या है, बौद्ध धर्म का साहित्य है, साहित्य अंग है। अगर हम बात करें ये सुत्त पिटक भी होते हैं, विनय पिटक है या अभिधम्म पिटक भी है। ठीक है दोस्तों, तो इसको भी ध्यान रखिएगा त्रिपिटक के बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा एट नंबर, हाँ एट नंबर क्वेश्चन है क्या कि बौद्ध धर्म ने समाज के दो वर्गों को अपने साथ जोड़कर एक महत्वपूर्ण प्रभाव छोड़ा, ये वर्ग थे। ऑप्शन ए वणिक एवं पुरोहित, ऑप्शन बी शाहूकार एवं दास, ऑप्शन सी योद्धा एवं व्यापारी, ऑप्शन डी स्त्रियों एवं शूद्र।
तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि स्त्रियों एवं शूद्र। मतलब बौद्ध धर्म के जो बौद्ध धर्म ने स्त्रियों और शूद्रों के लिए अपने द्वार खोलकर समाज पर गहरा प्रभाव जमाया था। मतलब क्या, जो सबसे गहरा जो प्रभाव जमाया था वो स्त्रियों और शूद्रों के लिए अपने दरबार खोलकर दरबार इसका गहरा प्रभाव हुआ था। अगर हम बात करते हैं कि ब्राह्मण धर्म ने स्त्रियों और शूद्रों के लिए ही दर्जे एक ही दर्जे में रखा था। मतलब क्या, जो स्त्री हो जाए या शूद्र हो जाए उसको एक ही दर्जे में कौन रखे थे, तो ब्राह्मण लोग रखे थे। ठीक है, तो यही इसका मेन रीज़न था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा nine number nine number question देखिएगा कि बुद्ध ने अपना प्रथम प्रवचन कहाँ दिया था? Option A Gaya, option B Sarnath, option C Pataliputra, option D Vaishali. तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, यानी कि सारनाथ। बुद्ध ने अपना प्रथम प्रवचन जो दिए थे वो कहाँ दिए थे? सारनाथ में दिए थे। सारनाथ क्या है, तो ऋषिपत्तनम, सारनाथ ऋषिपत्तनम में है दिए थे। अगर हम बात करते हैं कि बौद्ध ग्रंथों के, तो जिस हम लोग जो अपना जो प्रवचन, जो पहला प्रवचन सारनाथ में दिए थे और उसे हम लोग क्या कहते हैं, तो उसे ही हम लोग बौद्ध ग्रंथों बौद्ध ग्रंथों में धर्म चक्र प्रवर्तन कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगर एक क्वेश्चन ऐसे भी आता है कि जो सारनाथ में दिए थे वो किस भाषा में दिए थे, याद रखिएगा पाली भाषा में दिए थे। किस भाषा में दिए थे, तो पाली भाषा में दिए थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा टेंथ नंबर, देखिएगा बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि बौद्ध धर्म निम्न में से किन मतों पर विश्वास करते थे? ऑप्शन ए दुनिया भूखे दुखों से भरी है, ऑप्शन बी लोगों को दुख उनकी इच्छाओं के कारण होते हैं, ऑप्शन सी यदि इच्छाओं पर काबू पा लिया जाए तो निर्माण मिल जाएगा, ऑप्शन डी ईश्वर और आत्मा की अस्तित्व को स्वीकार करना चाहिए। तो इसका जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ए बी सी। ठीक है दोस्तों, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, ए बी सी हो जाएगा। मीन्स क्या, जो आप, आपका जो ऑप्शन हो जाएगा वो option number option number C हो जाएगा, A B C. A B C कहने का क्या मतलब कि बौद्ध धर्म में क्या होता कि बौद्ध धर्म कहते थे, विश्वास करते थे क्या कि दुनिया दुखों से भरी है, लोगों को दुख उनकी इच्छाओं के कारण होता है। सही है, लोगों को जो दुख होता है वो अपने कारण ही होता है। यदि इच्छाओं पर काबू पा लिया जाए तो निर्वाण मिल जाएगा। सही बात है, अगर इच्छाओं पर अगर काबू पा लिया जाए तो क्या होता है, निर्वाण मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है इलेवेंथ नंबर क्वेश्चन, और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि धातु से बने सिक्के सबसे पहले प्रकट हुए थे। ऑप्शन ए हड़प्पा काल में, ऑप्शन बी उत्तर वैदिक काल में, ऑप्शन सी बुद्ध के काल में, ऑप्शन डी मौर्य के काल में। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर सी यानी कि बुद्ध के काल में। मीन्स क्या, जो धातु के जो बने सिक्के हुए सबसे पहले कहाँ पे आए थे, तो ये बुद्ध के काल में आए थे। अगर क्वेश्चन कभी ऐसे आ जाएगा कि धातु के जो सिक्के थे उन तो बुद्ध के काल में आए थे, लेकिन उस सिक्के का नाम क्या था, तो याद रखिएगा पंचमार्क या आहत नाम था। उस सिक्के को पंचमार्क या आहत कहा जाता था। ठीक है, उस सिक्के को क्या कहा जाता था, पंचमार्क और आहत। अब यहाँ पे पंचमार्क क्यों कहा जाता था उसके लिए हम लोग जानते हैं। पंचमार्क हम लोग इसलिए कहा जाता था कि उस पर जो ठप्पा मारकर अलग अलग प्रकृति अंकित किए गए थे, मतलब उस पर जो ठप्पा मोहर जो होता है ना वो अलग अलग थे, इसीलिए उनको क्या होता है, पंचमार्क कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, बारह नंबर क्वेश्चन है कि प्रारंभिक बौद्ध धर्म ग्रंथों की रचना किस किसमें की गई थी? ऑप्शन ए प्राकृतिक पाठ, ऑप्शन बी पाली पाठ, ऑप्शन सी संस्कृत पाठ, ऑप्शन डी चित्रलेखीय पाठ। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी यानी कि पाली पाठ। जो प्रारंभिक बौद्ध धर्म ग्रंथों की रचना पाली पाठ में ही की गई थी। ठीक है, अगर हम बात करते हैं पाली उस समय आमजनों की भाषा थी। पाली किसकी भाषा थी? तो आमजनों की भाषा थी। बाद में क्या हो गया था कि बौद्ध बौद्ध धर्म ग्रंथ बाद में क्या हुआ था कि पाली पाठ के बाद भी हम लोग इसमें किस इसको इसको किस भाषा में लिखा गया था, तो संस्कृत में भी इसे लिखा गया था। ठीक है दोस्तों, थर्टी नंबर क्वेश्चन है कि आरंभिक बौद्ध साहित्य किस भाषा में रचे गए थे? Option A Pali, B Sanskrit, C Aramaic, D Prakrit. तो इसका जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए यानी कि पाली। वही क्वेश्चन है, सेम है, कौन से भाषा में लिए गए थे, तो पाली में ही लिए गए थे, लेकिन थोड़ा सा क्वेश्चन को मैंने जानबूझ के चेंज किया ताकि आप लोग को क्वेश्चन ना छूटे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फोर्टी नंबर कि निम्नलिखित में से बौद्धों का पवित्र ग्रंथ कौन सा है? Option A Upanishad, B Veda, C Tripitaka, D Jataka. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी यानी कि क्या हो जाएगा, त्रिपिटक। मतलब क्या कि जो बौद्ध के जो पवित्र ग्रंथ है वो त्रिपिटक है। ठीक है, अगर हम त्रिपिटक त्रिपिटक की बात करें तो मैंने ऊपर बताया था आप लोगों को, सूत पिटक हो गया, विनय पिटक हो गया, अभी धम्म पिटक इसे बोलते हैं। तो बौद्धों का जो पवित्र ग्रंथ ये इसी को कहा जाता है। ठीक है, अगर हम बात करते हैं कि सुपिटक सुपिटक सूत पिटक में बौद्ध धर्म के उपदेश संग्रहित है। ठीक है, अगर बात करते हैं विनय पिटक में तो विनय पिटक में भिक्षु और भिक्ष भिक्षुनियों के संघ है, और बात करें और एवं दैन एवं दैनिक जीवन संबंधित है। ठीक है, तो देख लीजिएगा आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, फिफ्टी नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से कौन सा एक भारत में उत्पन्न सबसे बाद वाला बौद्ध धर्म का ग्रंथ है? Option A Divya Vandana, B Dohakosha, C Vajrachhedika, D वामसाथ पाक्षिनी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी यानी क्या हो जाएगा, तो वामसाथ पाक्षिनी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगर हम बात करते हैं इसके बारे में तो भारत में जो रचित सबसे बाद में बौद्ध ग्रंथ ग्रंथ इसी को कहा जाता है, और इसकी रचना जो हुई थी याद रखिएगा, जो इसकी जो रचना की गई थी वो दसवीं शताब्दी में, कब की गई थी, तो दसवीं शताब्दी में वामसाथ पाक्षिनी की रचना की गई थी। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सिक्सटी नंबर कि बौद्ध धर्म में बुल का संबंध बुद्ध के जीवन में किस घटना के साथ है?
किस घटना के साथ है? ऑप्शन ए जन्म, बी महाभिनि से महाभिनिष्क्रमण, ऑप्शन सी प्रबोध, ऑप्शन डी महापरिनिर्वाण। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए यानी कि जन्म से। मतलब क्या बौद्ध धर्म में जो बुल का जो संबंध था वह जीवन के किस घटना के साथ है? तो जन्म के साथ है। ठीक है, अगर हम बात करते हैं तो अगर कभी-कभी क्वेश्चन बुल, तो बुल को हम लोग सांड ही बोलते हैं हिंदी में, तो कमल भी इसका क्या है? तो बुद्ध के जन्म से ही संबंधित है। याद रखिएगा कमल, या आपको ऑप्शन कभी क्वेश्चन में रहे कमल हो रहे या कह रहे कह रहे बुल रहे या सांड रहे, तो ये किससे संबंधित है? तो बुद्ध, बुद्ध के जन्म से संबंधित है। अगर हम बात करते हैं कभी क्वेश्चन आता है गृह त्याग, तो गृह त्याग जो है वह घोड़ा से संबंधित है। अगर घोड़ा है तो गृह त्याग से संबंधित है। अगर बात करें ज्ञान की प्राप्ति, तो ज्ञान, ज्ञान की प्राप्ति आप लोग याद रखिएगा पीपल बोधि वृक्ष उससे संबंधित है। अगर बात करते हैं पद चिन्ह, तो पद चिन्ह से एवं स्तूप का संबंध मृत्यु से है, तो पद चिन्ह निर्वाण से संबंधित है और बात करें स्तूप का संबंध तो मृत्यु से है। तो याद रखिएगा ये जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ ताकि आपको एक भी क्वेश्चन इससे न छूटे। ठीक है दोस्तों, तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब, लाइक और शेयर अपने दोस्तों के साथ जरूर कीजिएगा। तो नेक्स्ट सेवेंटी नंबर क्वेश्चन है कि भारत में पाँचवीं शताब्दी के प्राचीन विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ की गई थी? ऑप्शन ए वाराणसी में, बी गया में, सी नालंदा में, डी तक्षशिला में। तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी यानी कि क्या हो जाएगा? नालंदा में। मीन्स क्या, जो भारत के पाँचवीं शताब्दी के प्राचीन विश्वविद्यालय की जो स्थापना हुई थी वह नालंदा विश्वविद्यालय में हुई थी। ठीक है, और ये, ये जो स्थापना की थी किसके द्वारा की गई थी? तो याद रखिएगा दोस्तों आप लोग कुमार गुप्त प्रथम। क्या कौन सा? तो कुमार गुप्त प्रथम के, कुमार गुप्त याद रखिएगा प्रथम, जो 415 से लेके 455 ईस्वी के ईस्वी में हुआ था। ठीक है, कुमार गुप्त के द्वारा 415 ईस्वी से 455 ईस्वी में हुआ था। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखिएगा इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा एटीन नंबर, एटीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि बुद्ध को प्रबोध कहाँ प्राप्त हुआ था? Option A Sarnath, B Bodh Gaya, Bodh Gaya, C Kapilavastu, D Rajgir. तो इसका जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा दोस्तों? तो ऑप्शन नंबर बी यानी कि बोध गया। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? बी यानी कि बोध गया। बुद्ध का जो प्रबोध जो कहाँ प्राप्त हुआ था? तो बुद्ध का जो ज्ञान, जिसको प्रबोध हम लोग किसको बोलते हैं? तो ज्ञान को बोलते हैं। तो कहाँ पे प्राप्त हुआ था? तो उनको जो प्राप्त हुआ था वो बोध गया पे प्राप्त हुआ था। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 19 नंबर क्वेश्चन है कि बुद्ध धम्म और संघ मिलकर कहलाते हैं। बुद्ध धम्म और संघ मिलकर कहलाते हैं। ऑप्शन ए त्रिरत्न, बी त्रिवर्ग, सी त्रिसर्ग, डी त्रिमूर्ति। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए यानी कि त्रिरत्न। बुद्ध धम्म और संघ, ये देखिए आप तीन है तो तीन हम लोग क्या बोलेंगे इसको? तो त्रिरत्न इसको हम लोग बोलते हैं। ठीक है, अगर हम बात करते हैं कि बौद्ध धर्म की, तो वही बौद्ध धर्म के त्रिरत्न कौन कौन है? तो बुद्ध हो गया, धम्म हो गया एवं संघ हो गया। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं बीस नंबर।
बीस नंबर क्वेश्चन है हमारा कि इच्छा सब कष्टों का कारण है, इसका प्रचार करने वाला धर्म कौन सा है? ऑप्शन ए बौद्ध धर्म, ऑप्शन बी जैन धर्म, ऑप्शन डी ऑप्शन सी सिख धर्म, ऑप्शन डी हिंदू धर्म। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए यानी कि बौद्ध धर्म। इच्छा सब कष्टों का कारण है, इनका प्रचार करने वाला सबसे पहला जो धर्म था वो बौद्ध धर्म था। ठीक है दोस्तों, आगे हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, हम लोग इक्कीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। थोड़ा सा मैं बौद्धों के पवित्र अवशेषों पर निर्मित गुंबदकार छत वाला छत्र वाली अर्धगोलाकार संरचना को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए स्तूप, ऑप्शन बी धर्म धर्मदेश धर्मादेश, ऑप्शन सी स्तंभ, ऑप्शन डी एकाशमक। तो इसका जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि स्तूप। बौद्ध धर्म के पवित्र अवशेषों पर निर्मित गुंबदाकार छत वाली अर्धगोलाकार संरचना को क्या कहते हैं? तो स्तूप कहते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर बात करते हैं इसे, इसी स्तूप को हम लोग क्या कहते हैं? तो इसी स्तूप को हम लोग चैत्य कहते हैं। ठीक है, चैत्य स्तूप कहते हैं। तो आप लोग ध्यान दे लीजिएगा कि इसी स्तूप को हम लोग क्या कहते हैं? तो चैत्य स्तूप कहते हैं। थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ, देखते हैं बाईस नंबर क्वेश्चन में कि निम्न में से कौन सा शासक बुद्ध का सम, समकालीन था? Option A Udayan, option B Bimbisara, option C Ajatashatru, option D Mahapadmananda. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि उदयन। तो शासक बुद्ध का जो समकालीन था वो कौन थे? तो उदयन थे। तो यहाँ पे देख लीजिएगा थोड़ा सा, आपको मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि ये जो इसमें जो शासक थे तो उदयन भी थे, और हम क्या बात करते हैं यहाँ पे अजातशत्रु भी थे, और क्या थे, बिंबिसार भी थे। तो ये महापद जो नंद है ये क्या थे, ये इनके शासक नहीं थे। अगर हम बात करते हैं महा महापद नंद की, तो ये क्या नहीं थे, तो ये बौद्ध का समकालीन शासक नहीं थे। ठीक है, तीनों को याद रखिएगा और एक वो नहीं थे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तेईस नंबर कि बुद्ध की मृत्यु किस वर्ष में हुई थी? ऑप्शन ए चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में, ऑप्शन बी चार सौ अड़तीस ईसा पूर्व में, ऑप्शन सी चार सौ तिरपन ईसा पूर्व में, ऑप्शन डी चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में। अगर बात करते हैं गौतम बुद्ध की मृत्यु जो हुई थी वो चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी, और जो उनकी जो मृत्यु हुई थी वो अस्सी वर्ष के उम्र में उनकी मृत्यु हुई थी आयु में, और कहाँ पे हुई थी तो कुशीनगर में हुई थी। ठीक है, और इन्हीं इन्हीं का जो मृत्यु जो हुआ था इस इसे ही बौद्ध ग्रंथों में महापरिनिर्वाण कहा गया है। क्या कहा गया है? इनकी मृत्यु जो हुई है इसे बौद्ध ग्रंथों में क्या कहा गया? तो महापरिनिर्वाण। याद रखिएगा, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइप क्वेश्चन है ये कि जब इनकी मृत्यु हुई थी तो उस मृत्यु को हम लोग बौद्ध ग्रंथों में क्या कहते हैं? तो महापरिनिर्वाण। क्या कहते हैं? तो महापरिनिर्वाण। याद रखिएगा, आप लोग लिख लीजिएगा अगर पॉइंट कर रहे होंगे तो। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ट्वेंटी फोर नंबर कि भारतीय इतिहास के निम्नलिखित युगों में से किसके दौरान क्षत्रिय एक विशिष्ट पहचान रखते हैं? ऑप्शन ए बुद्ध के युग में, ऑप्शन बी मौर्य काल में, ऑप्शन सी पश्चिम मौर्य काल में, ऑप्शन डी गुप्त काल में। तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि बुद्ध के युग में। मीन्स क्या, जो भारतीय इतिहास के जो युग में बुद्ध के युग में क्या करते थे, क्षत्रिय एवं विशिष्ट पहचान रखते थे। ठीक है, अगर हम बात करते हैं महात्मा बुद्ध, तो महात्मा बुद्ध एवं महावीर जो स्वामी थे स्वयं क्षत्रिय कुल से संबंधित थे। ये दोनों जो थे महात्मा बुद्ध और महावीर स्वामी, ये क्या थे? तो ये स्वयं स्वयं क्षत्रिय कुल से संबंधित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम में पूछे हुए क्वेश्चन है कि महावीर कौन थे? ऑप्शन ए इक्कीसवें तीर्थंकर, ऑप्शन बी चौबीसवें तीर्थंकर, ऑप्शन सी तेईसवें तीर्थंकर और ऑप्शन डी बाईसवें तीर्थंकर। जो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी यानी कि चौबीसवें तीर्थंकर। महावीर जी थे वो चौबीसवें तीर्थंकर थे और एवं और जो ये थे वो जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक माने जाते थे। मतलब क्या क्वेश्चन कभी एग्जाम में ऐसे आ जाता है कि जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक कौन थे, तो याद रखिएगा महावीर जो थे वो जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक माने जाते थे। ठीक है, अगर हम बात करते हैं यहाँ पे तेईसवें, तो तेईसवें तीर्थंकर कभी कभी एग्जाम में तेईसवें तीर्थंकर पूछ देता है, तो तेईसवें जो तीर्थंकर है वो कौन है? तो पार्श्वनाथ। याद रखिएगा कौन है तेईसवें तीर्थंकर, तो वो जो है वो हमारा क्या है? तो पार्श्वनाथ जी हैं। कौन है? तो तेईसवें तीर्थंकर है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि भारत में जैन धर्म का संस्थापक कौन था, कौन है? सो, आ, कौन है? तो option A Gautam, option B Mahavir, option C Chandragupta, option D Ashoka. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी यानी कि महावीर। तो जैन धर्म के जो संस्थापक थे वो कौन थे? तो महावीर थे। ठीक है, अगर हम बात करते हैं कि भारत में जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर, तो भारत में जैन धर्म के जो प्रथम तीर्थंकर थे याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है, किसको बोलते हैं? तो ऋषभ देव है। कौन है? तो ऋषभ ऋषभ देव है। तो ये जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर ऋषभ देव है। या जो अगर बात करें आदित्यनाथ को भी माना जाता है इनके प्रथम तीर्थंकर। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन कि वर्धमान महावीर में परिनिर्वाण कहाँ प्राप्त किया? Option A Pava, B Sarnath, C Vaishali, D Shravanabelagola. तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए यानी कि पावा में। ठीक है दोस्तों, अगर हम बात करते हैं ए, वर्धमान महावीर ने, तो वर्धमान महावीर ने मल्ल महान जनपद की राजधानी पावा या पावापुरी में परिनिर्वाण प्राप्त किए थे। तो कहाँ पे प्राप्त किए थे? तो याद रखिएगा पावा या पावापुरी इसको हम लोग बोलते हैं। ठीक है, पावापुरी कहाँ पे है? तो बिहार राज्य के नालंदा जिले में स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं अट्ठाईस नंबर कि जैन साहित्य को क्या कहते हैं। Option A Tripitaka, option B Veda, option C Arya Sutra, option D अंग। तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी यानी कि अंग। तो जैन साहित्य को क्या कहते हैं, तो अंग कहते हैं। अगर हम बात करते हैं कि जैन साहित्य को अंग या आगम भी कहा जाता है, ठीक है। अगर हम बात करें तो बौद्ध साहित्य को, तो बौद्ध साहित्य को त्रिपिटक भी कहा जाता है। बौद्ध साहित्य को क्या कहा जाता है, तो त्रिपिटक भी कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा twenty nine number question. Please अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है कि भारत, प्राचीन भारत का प्रसिद्ध वह शासक कौन था जिसने अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म अपना लिया था। Option A Samudragupta, option B Bindusara, option C Chandragupta, option D Ashoka. तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि चंद्रगुप्त। मीन्स क्या, जो चंद्रगुप्त मौर्य जो थे अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म अपना लिए थे। ठीक है, अगर हम बात करते हैं जैन साधु, तो जैन साधु भद्र बाहु से जैन धर्म की दीक्षा लेकर वह श्रवण बेलगोला कर्नाटक, श्रवण बेलगोला कहाँ है, तो कर्नाटक स्थित चंद्रगिरी पहाड़ी पर जो उन्नीस सौ अंठानवे कब, तो उन्नीस सौ अंठानवे ईसा पूर्व में उपवास द्वारा अपना शरीर त्याग दिए थे। ठीक है दोस्तों, तो इससे रिलेटेड जो भी आपको एक्स्ट्रा रहेगा मैं उससे ज़रूर बताऊंगा। तो तीस नंबर थर्टी नंबर क्वेश्चन है कि दक्षिण भारत में प्रसिद्ध जैन केंद्र स्थित है। Option A Rameswaram, B Kanchi, C Madurai, D Shravanabelagola. तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी यानी कि श्रवण बेलगोला। मीन्स क्या, जो दक्षिण भारत में जो प्रसिद्ध जैन केंद्र कर्नाटक में जो मैसूर स्थित श्रवण बेलगोला है, यहाँ पे क्या है, तो एक गोमतेश्वर की मृत्यु है जो चामुंडराय ने बनाई है। तो गोमतेश्वर की मृत्यु, गोमतेश्वर की मूर्ति है किसने बनाई, तो चामुंडर राव ने बनाई है। ठीक है दोस्तों, तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फर्स्ट नंबर। देखिएगा कि हमारा थर्टी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन क्या है कि जैन धर्म सॉरी जैन परंपरा के अनुसार पहले तीर्थकर कौन थे। तो जैन परंपरा के बारे में पूछ रहा है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा Sthul Bahu, option B Agnisar, option C Rishabhdev, option D Hemchandra. तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी यानी कि ऋषभदेव। जैन परंपरा के अनुसार पहले तीर्थकर कौन थे, तो पहले जो तीर्थकर थे वो ऋषभदेव थे। ठीक है, अगर हम बात करते हैं ऋषभदेव, तो ऋषभदेव को जैन धर्म का संस्थापक संस्थापक भी माना जाता है। ऋषभदेव को जैन धर्म का क्या माना जाता है, तो संस्थापक भी माना जाता है। तो कभी क्वेश्चन ऐसे आता है कि ऋषभदेव को किसे जैन धर्म का संस्थापक माना जाता है, तो ऋषभदेव को। थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा सबसे पुराना जैन ग्रंथ कहा जाता है। ऑप्शन ए बारह अंग, ऑप्शन बी बारह उपांग, ऑप्शन सी चौदह पूर्व, ऑप्शन डी चौदह उपवर्ष। तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हो जाएगा यानी कि चौदह पूर्व।
तो चौदह पूर्व सबसे पुराना सैन्य ग्रंथ कहा जाता है। ठीक है, तो अगर बात करें सबसे पुराना चैन जैन ग्रंथ कौन है, तो याद रखिएगा चौदह पूर्व सबसे पुराना जैन ग्रंथ है। ठीक है दोस्तों, थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ जैन ग्रंथ है? ऑप्शन ए परिशिष्ट प्रवन, B Lalita Vistar, option C Rigveda, option D Manjushri Mulakalpa. तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आ, क्या हो जाएगा, तो परिशिष्ट प्रवन। ठीक है दोस्तों, तो परिशिष्ट प्रवन क्या हो जाएगा, हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो आगे हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में हमारा, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, तो थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है। ठीक है दोस्तों, तो थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि कौन सा कौन सा प्राचीन भारतीय ग्रंथ दार्शनिक ग्रंथ माना जाता है? Option A Ramayana, option B Mahabharata, option C Upanishad, option D Purana. तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, यानी कि उपनिषद। ठीक है दोस्तों, अगर हम बात करते हैं तो प्राचीन भारतीय ग्रंथ उपनिषद दार्शनिक ग्रंथ कहा जाता है। ठीक है, अगर हम बात करते हैं सत्यमेव जयते, तो सत्यमेव जयते जो है वह मुंडकोप उपनिषद से ही लिया गया है। सत्यमेव जयते, अभी एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे आ जाता है कि सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है, तो याद रखिएगा आप लोग कि सत्यमेव जयते मुंडकोप उपनिषद से लिया गया है। किस उपनिषद से, तो मुंडकोप उपनिषद से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन कि किस धर्म में तीर्थकर के नाम से चौबीस महान आचार्य है? ऑप्शन ए हिंदू धर्म, बी सिख धर्म, ऑप्शन सी जैन धर्म, डी बौद्ध धर्म। तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, यानी कि जैन धर्म। तो जैन धर्म जैन धर्म में तीर्थकर के नाम से चौबीस महान आचार्य है। ठीक है, अगर हम बात करते हैं जैन धर्म के पहले तीर्थकर की, तो जैन धर्म के जो पहले तीर्थकर थे वो कौन थे, तो ऋषभ देव थे। कौन थे, तो ऋषभ देव थे, और इन्होंने जैन धर्म का संस्थापक किया था। मतलब कि संस्थापक जो स्थापना जो किए थे वो किसने किए थे, तो याद रखिएगा आप लोग कि जैन धर्म की स्थापना किसने, तो ऋषभ देव ने ही किए थे। तो थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों कि जैन साहित्य को कहा जाता है। Option A Manusmriti, option B Jataka, C Agama, D Nigama. तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, यानी कि आगम। तो जैन साहित्य को कहा क्या जाता है, तो आगम कहा जाता है। अगर हम बात करते हैं जैन धर्म की, तो जैन धर्म के अधिकांश ग्रंथ अर्धमगधी भाषा में लिखे गए थे। मतलब क्या, जो जैन धर्म के जितने भाषा, बहुत सारे भाषा थे वो अर्ध अर्धमगधी भाषा में लिखे गए थे। अगर बात करते हैं महावीर स्वामी ने, तो महावीर स्वामी ने अपना उपदेश प्राकृतिक भाषा में दिया था। क्वेश्चन ऐसे आ सकता है कि महावीर स्वामी ने अपना अपना पहला उपदेश किस भाषा में दिए थे, तो प्राकृतिक भाषा में दिए थे।
ठीक है दोस्तों, next question number thirty seven number thirty seven question देखिएगा कि जिस जैन धर्म में तीर्थकरों के जीवन चरित्र है उसका नाम है। Option A Bhagavati Sutra, option B Uvasagasao, option C Adi Purana, option D Kalpasutra. तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि कल्पसूत्र। मीन्स क्या, जो जैन धर्म के तीर्थकरों के जीवन जो चरित्र है उनका नाम क्या है, तो कल्पसूत्र है। अगर हम बात करते हैं जैन साहित्य को, तो जैन साहित्य को आगम कहा जाता है। तो जैन साहित्य को क्या कहा जाता है, तो जैन साहित्य को आगम कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है हमारा थर्टी एट नंबर क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन जैन धर्म का संरक्षक नहीं था। Option A Bimbisara, B Kharavela, option C Kanishka, D Chandragupta Maurya. तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि कनिष्क। मतलब क्या, कनिष्क जो थे वो जैन धर्म के संरक्षक नहीं थे। ठीक है दोस्तों, अगर हम बात करते हैं तो अगर ये कनिष्क जो थे बौद्ध धर्म के संरक्षक नहीं, कनिष्क जो थे बौद्ध धर्म का संरक्षण थे, तो वही खारवेल एवं चंद्रगुप्त मौर्य जैन धर्म का संरक्षण थे। ठीक है दोस्तों, तो देख लीजिएगा क्वेश्चन इसका कि नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर देखते हैं, थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि जैन धर्म में परम ज्ञान से संदर्भ है। Option A Jina, B Ratna, C Kaivalya, D निर्माण। तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि क्या हो जाएगा, तो कैवल्य हो जाएगा। मीन्स क्या, जैन धर्म का जो परम ज्ञान के संदर्भ में कैवल्य है। अगर हम बात करते हैं तो बयालीस वर्ष की अवस्था में महावीर को क्या हुआ था कि जुम्भिक जुम्भिक ग्राम के समीप में ऋजुपालिका नदी के किनारे एक साल के वृक्ष के नीचे कैवल्य ज्ञान प्राप्त हुआ था। तो जैन धर्म के परम ज्ञान के संदर्भ में तो क्या प्राप्त हुआ, तो कैवल्य प्राप्त हुआ। तो कहाँ पे प्राप्त हुआ, तो याद रखिएगा कि जुम्भिक ग्राम, कौन सा ग्राम, तो जुम्भिक ग्राम, तो जुम्भिक ग्राम के समीप ऋजुपालिका नदी, कौन सी नदी, तो ऋजुपालिका नदी। बहुत अच्छा है, तो ध्यान से इसको आप नोट डाउन जरूर कीजिएगा। तो ऋजुपालिका नदी के किनारे एक साल के वृक्ष से इन्हें क्या हुआ था, तो कैवल्य ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। ठीक है दोस्तों, तो आज का हमारा मोस्ट लास्ट फोर्टी क्वेश्चन है कि महावीर की माता कौन थी। Option A Yashoda, option B Trishala, option C Jameli, option D Mahamaya. तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी यानी कि त्रिशला। महावीर की माता के जो नाम था वो क्या था, तो त्रिशला था। ठीक है, अगर हम बात करते हैं त्रिशला को, तो त्रिशला को हम लोग विदेह दत्ता के नाम से भी जाने जाते हैं। मीन्स क्या, जो महावीर की जो माता त्रिशला है उनका जो नाम है, एक और नाम क्या है, तो उनके दूसरे नाम बी विदेह दत्ता के नाम से जाने जाते हैं। तो ठीक है दोस्तों, तो इसी के साथ अगर ये आपको टॉप फोर्टी क्वेश्चन अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा और प्लीज़ आप अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि आपको जो भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन, जो भी वीडियो अपलोड हो तो सबसे पहले आप तक पहुंचे। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं फिर कल एक नया टॉपिक के साथ। तो बाय बाय, जय हिंद दोस्तों।